क्या टीवी की Geeta माँ ने कर ली है शादी? क्या Geeta माँ अब सिंगल नहीं रही है? क्या उन्होंने खुद के लिए हमसफर चुन लिया है और उसके साथ शादी भी कर ली है? Geeta माँ की एक पिक्चर वायरल हो रही है जिसके लिए कहा जा रहा है कि Geeta माँ के शादी के बाद की ये फोटो है। और Geeta माँ की इस फोटो के लिए उनके शादी की बाद की फोटो क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि इस फोटो में Geeta माँ ने मांग में सिंदूर भरा है। Geeta माँ जो कि सुपर डांसर शो की जज है, इस शो को वो लंबे अरसे से होस्ट कर रही है। इस समय मुंबई में लॉकडाउन है, जिसके बाद शो की शूटिंग को दमन में शिफ्ट किया गया और वहीं पर सेट लगा हुआ है। बायो बबल में रहकर पूरी टीम इस शो की शूटिंग कर रही है। शो के रीसेंट एपिसोड की शूटिंग के लिए Geeta माँ ने रेड कलर का गेटअप लिया और साथ में उसी तरह का मेकअप भी किया। हालांकि इस पूरी ड्रेस में या इस पूरे लुक में अगर लोगों का ध्यान किसी चीज ने खींचा है तो वो है उनकी मांग में भरा हुआ सिंदूर। और लोग अब उनसे यही पूछ रहे हैं कि क्या आपने शादी कर ली है। Geeta माँ की ये पिक्चर्स बहुत वायरल हो रही है और उनके जो फैंस जो कि अच्छे खासे हैं उन्होंने उनसे पूछा है, मांग में सिंदूर, माँ की शादी कब हुई? वहीं एक और यूजर ने कहा कि देखो मैम ने मांग में सिंदूर लगाया है, मतलब मैम की शादी हो गई है, कांग्रेट्स भी कर दिया। वहीं एक यूजर कहता है कि भाई ये क्या बात हुई, शो की शूटिंग है तो समझ आता है, बट शो में पहनी ड्रेस के साथ मैच कराने के लिए मांग में सिंदूर कौन भरता है। एक और यूजर का तो दिल ही टूट गया कि मैम आपकी शादी कब हुई, हमें तो पता ही नहीं चला। वहीं एक और यूजर ने याद दिलाया कि आपने सिंदूर क्यों लगाया, आपने शादी नहीं की है अभी तक तो सिंदूर लगाना अलाउड नहीं है। कुल मिलाकर Geeta माँ की ये पिक्चर्स अब काफी वायरल हो रही है। और क्या वाकई में Geeta माँ ने शादी कर ली है? क्या इस लॉकडाउन में जब बहुत सारे सेलिब्रिटीज ने शादी की है तो उन्हीं में से Geeta माँ भी एक है, या फिर ये जो मांग का सिंदूर है ये सिर्फ और सिर्फ उस दिन के गेटअप और आउटफिट को मैच करने के लिए है? ये तो Geeta माँ ही जाने, लेकिन उनकी ये पिक्चर्स काफी सुंदर है और इन पिक्चर्स ने फैंस को सवालों के ढेर में फंसा दिया है।